Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Thane district central cooperative bank की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपका Thane district central cooperative bank की तरफ से यहाँ पर आपकी जो रिक्रूटमेंट है जूनियर क्लर्क के लिए रखी गई है, साथ ही पियोन के लिए रखी गई है। थाने डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की तरफ से बहुत ही अच्छी वैकेंसी आपकी यहाँ पर इन्वाइट की गई है, जिसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो आपकी ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। तो किस तरह से आपको इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करना होगा, अगर आप भी ठाणे जिला मध्यवर्ती सहकारी बैंक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके जो भी आपका ऑनलाइन फॉर्म है आप उसे फिल कर पाएंगे। इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि आपको आने वाली हर वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहे। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, Thane district central cooperative bank की ये Official Website है जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद आपको किस तरह से अप्लाई करना है तो उसकी डिटेल आप देख सकते हैं। आपके यहाँ पर जो भी नोटिफिकेशन की डिटेल है उसे आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपका जो भी ऑनलाइन फॉर्म है वो आपके ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं और अप्लाई करने की जो भी डेट है उसकी डिटेल आप देख पाएंगे। और यहाँ पर आपको मिल जाता है कैंडिडेट का लॉगिन वाला ऑप्शन। तो अगर आपने पहले से ही आवेदन कर रखा है तो यहाँ पर आपका जो भी फॉर्म नंबर है वो आपको फिल करना होगा। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे। अदरवाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है। ये जो आपकी लैंग्वेज है ये आपकी मराठी लैंग्वेज है। अगर आप पढ़ना जानते हैं तो यहाँ पर आप मराठी में पढ़ सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पर आपको जो है इंग्लिश का ऑप्शन मिलता है, आप उसे इंग्लिश में करके आपका जो भी रजिस्ट्रेशन है आप उसे कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपका जो भी ऑनलाइन फॉर्म है उसका रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा। तो सबसे पहले आपका जो भी पोस्ट है वो आपको चूज़ करना होगा, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसकी डिटेल आपको देनी होगी। उसके बाद आपका यहाँ पर जो भी नेम होगा वो आपको फिल करना होगा। तो जो भी आपका फर्स्ट नेम है वो आपको फिल करना है। उसके बाद आपका मिडिल नेम आपको फिल करना है और उसके बाद आपका जो भी लास्ट नेम है यानी कि सरनेम है वो आपको फिल करना है। और जेंडर आपका यहाँ पर मेल रहेगा तो यहाँ पर आपको मेल ही रहने देना है। अगर आप फीमेल है तो आप फीमेल सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो डेट है वो डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करना होगा, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपका मंथ आपको सेलेक्ट करना है और जो भी आपका यहाँ पर ईयर है उसकी डिटेल आपको देनी होगी। उसके बाद आपका जो भी ईमेल आईडी है वो आपको फिल करना है और यहाँ पर आपका जो मैरिटल स्टेटस है वो आपका यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, आप मैरिड है या फिर आप अनमेरिड है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो आपको फिल करना है। तो आपका जो भी टेन डिजिट का मोबाइल नंबर है वो आपको फिल करना है। फिल करने के बाद अब आपका जो भी कैटेगरी है वो आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप चूज़ करेंगे और चूज़ करने के बाद आपसे यहाँ पर कहा गया है कि अगर आपको मराठी भाषा की जानकारी है, ज्ञान है तो आपको इस करना होगा। उसके बाद आपका जो भी आधार नंबर होगा उसकी डिटेल आपको फिल करनी है। आपका जो भी एप्लीकेशन का फीस है उसकी डिटेल आप देख पाएंगे। उसके बाद आप इस डिक्लेरेशन को I agree करेंगे। इसे आपको I agree करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा सबमिट का ऑप्शन, आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो अब उसके बाद आपका जो भी रजिस्ट्रेशन है वो आपका हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके यहाँ पर जो भी पोस्ट की डिटेल है आप उसे देख पाएंगे।
अब उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो ये फॉर्म है ये आपका थ्री स्टेप में कंप्लीट होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी तक आपका जो फर्स्ट स्टेप में आपका जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो आपका इनकम्प्लीट है, आपको इसको कंप्लीट करना होगा। उसके बाद आपके फ़ोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करने होंगे और उसके बाद आपका जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है आप उसे सेव करेंगे। तो यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद अब आपका यहाँ पर जो सेकेंड स्टेप है उसे आपको फिल करना होगा। तो आपको यहाँ पर फिल द इन्फॉर्मेशन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपका जो भी ट्रांजैक्शन नंबर होगा उसकी डिटेल आपको देनी होगी। उसके बाद आपका जो भी एप्लीकेशन का जो आपका डिपॉजिट का डेट होगा उसका डिटेल आपको फिल करना होगा और यहाँ पर आपका जो भी ब्रांच कोड है वो आपको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद जो भी आपके यहाँ पर डिटेल होगी उसकी डिटेल आप देख सकते हैं। अब आपका जो भी फादर का फुल नेम होगा वो आपको फिल करना है और उसके बाद आपका जो भी रिलीजन है आपको यहाँ पर देना होगा। अगर आप हिंदू है तो आपको हिंदू टाइप करना है, अगर आप मुस्लिम है तो आपको मुस्लिम टाइप करना होगा। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ की डिटेल आप देख पाएंगे और उसके बाद आपका यहाँ पर जो भी एड्रेस की डिटेल होगी वो आपको फिल करनी होगी। तो आपका जो भी हाउस नंबर या फिर आपका स्टेट का नंबर है वो आपको फिल करना है और उसके बाद आपका जो भी सिटी या फिर आपका विलेज का नेम है वो आपको देना है, आपका डिस्ट्रिक्ट का नेम आपको देना है और जो भी आपका पिन कोड है उसकी डिटेल आपको फिल करनी है। फिल करने के बाद आपका यहाँ पर जो भी स्टेट है वो आपका महाराष्ट्र रहेगा। उसके बाद आपका जो भी तालुक है या फिर आपका सिटी है उसका नेम आपको देना है और उसके बाद आप नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद जो भी आपकी एप्लीकेशन की डिटेल होगी यहाँ पर आप देख पाएंगे और नीचे आने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा। अब उसके बाद आपका यहाँ पर जो व्यक्तिगत जानकारी है वो आपकी कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद आप इसे अपडेट करेंगे और अपडेट करने के बाद आपका जो भी फोटोग्राफ है आप इसे अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका जो भी फोटोग्राफ है उसका डिटेल आप देख सकते हैं। आपको 10 से लेकर 20 के बी के बीच में जो भी आपका फोटोग्राफ है आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो आपको यहाँ पर चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और जो भी आपका लेटेस्ट फोटोग्राफ है आप उसे अपलोड करेंगे। उसके बाद आपका जो भी साइन है वो आपको अपलोड करना है और अपलोड करने के बाद आपको सबमिट एंड प्रोसीड पर आपको क्लिक करना होगा। अब उसके बाद आपकी जो भी एजुकेशन की डिटेल होगी वो आपको फिल करनी होगी। तो यहाँ पर आपसे कहा गया है कि जो भी आपके यहाँ पर टेंथ की डिटेल है वो आपको फिल करनी है। उसके बाद आपका जो भी टेंथ का स्पेशलाइजेशन का नेम है वो आपको देना होगा। उसके बाद आपका जो भी बोर्ड का नेम है यहाँ पर आप देख पाएंगे और आपका यहाँ पर जो भी पासिंग ईयर और मंथ होगा उसकी डिटेल आपको सिलेक्ट करनी होगी। तो यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं किस ईयर में आपने टेंथ को पास आउट किया है। उसके बाद आपका जो भी परसेंटेज या फिर आपका ग्रेड है वो टेंथ का आपको देना होगा, कितनी परसेंटेज आपकी बनी थी। उसके बाद आपका जो भी टेंथ का क्लास है वो आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप फर्स्ट डिवीजन है या फिर आप सेकंड डिवीजन है तो उसकी डिटेल आपको देनी है और देने के बाद अब आपका जो भी ट्वेल्थ का डिटेल है वो आपको फिल करना है। उसके बाद आपका जो भी स्पेशलाइजेशन का नेम यानी कि आपका जो भी सब्जेक्ट का नेम है वो आपको फिल करना है और आपका यहाँ पर जो भी पासिंग ईयर है वो आपको चूज़ करना होगा। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी इनमें से आपका पासिंग ईयर है और पासिंग ईयर सेलेक्ट करने के बाद जो भी आपके परसेंटेज है आप उसकी जानकारी मेंशन करेंगे।
उसके बाद आपका जो भी क्लास है उसकी डिटेल आपको फिल करनी है। सेम इसी तरह से आपकी जो भी ग्रेजुएशन की डिटेल है वो आपको फिल करनी होगी। तो आपका इनमें से जो भी स्पेशलाइजेशन है वो आपको चूज़ करना है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर पाएंगे। और आपका जो भी यहाँ पर स्कूल या फिर आपका यूनिवर्सिटी है उसका नेम आपको देना होगा। तो यहाँ पर आपका जो भी बोर्ड है वो आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपका जो भी पासिंग ईयर है वो आपको चूज़ करना है। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका जो भी परसेंटेज या फिर आपका ग्रेड है आपको उसकी डिटेल फिल करनी है और आपका जो भी परसेंटेज का जो आपका क्लास है वो आपको देना होगा। तो यहाँ पर आप चूज़ करेंगे। उसके बाद अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है तो यहाँ पर आप उसकी डिटेल फिलअप कर सकते हैं। तो सेम इसी तरह से आप उसकी जानकारी मेंशन करेंगे और उसके बाद आपका जो भी यूनिवर्सिटी होगा उसकी डिटेल आपको देनी होगी और उसके बाद आपका पासिंग ईयर आपको सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर पाएंगे। उसके बाद आपका जो भी परसेंटेज और आपका जो भी क्लास है उसकी डिटेल आपको फिल करनी है। और फिल करने के बाद अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप उसकी भी एंट्री कर सकते हैं। कंप्यूटर का सर्टिफिकेट है तो आप उसकी डिटेल फिलअप कर सकते हैं। तो इस तरह से अपनी जो जानकारी है आप यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद आपसे कहा गया है कि अगर आपको वर्क एक्सपीरियंस के बारे में कोई जानकारी है तो आप उसकी डिटेल फिलअप कर सकते हैं। यानी कि आपका जो भी वर्क एक्सपीरियंस है उसकी डिटेल आपको फिल करनी है, तो जो भी आपका ऑर्गेनाइजेशन का नेम होगा वो आपको देना होगा। उसके बाद आपका जो भी डेजिग्नेशन का यानी कि आपका जो भी पद का नेम है वो आपको फिल करना है। और उसके बाद आपका जो भी ड्यूरेशन होगा वो आपको देना होगा, यानी कि आपने किस ड्यूरेशन में वर्किंग किया है तो उसकी डिटेल आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डेट सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप इस टर्म एंड कंडीशन को एग्री करेंगे, देन आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आप देख पाएंगे जो भी आपका यहाँ पर स्टेप है आपने कंप्लीटेड कर लिया है। और उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है प्रिंट चालान का ऑप्शन। तो अपना जो चालान है अगर आप उसे प्रिंट करना चाहते हैं तो आप उसे कर सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी जो भी जानकारी है आप उसे अपडेट कर लें। तो आपको यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करने के बाद जो भी आपकी जानकारी है आपको यहाँ पर अपडेट कर लेने हैं। अपडेट करने के बाद आपको यहाँ पर थ्री स्टेप में नीचे आना है और जो भी आपका यहाँ पर प्रिंट का रिसिप्ट होगा वो आपको करना होगा। तो आपको यहाँ पर प्रिंट रिसिप्ट पर क्लिक करना है। तो आप जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो भी एप्लीकेशन का प्रीव्यू होगा वो प्रीव्यू ऑप्शन ओपन हो जाएगा, जिसमें आपने जो भी जानकारी फिलअप की है उसकी डिटेल आप देख पाएंगे। तो यहाँ पर अपनी जो जानकारी है वो आप देख पाएंगे। उसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों अपनी सारी जानकारी आपको चेकआउट करने के बाद इस टर्म एंड कंडीशन को आपको I agree करना होगा और उसके बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद अब आपको यहाँ पर फाइनल सबमिट करना होगा। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और आपका जो भी प्रिंट आउट है आप उसे प्रिंट करेंगे। तो उसके बाद आप देख पाएंगे जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने इसका जो एप्लीकेशन है वो आपका प्रिंट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर आप जो है अपना जो फाइनल सबमिट है आप उसे कर पाएंगे और आपका जो भी एप्लीकेशन है आप उसे प्रिंट कर पाएंगे, डाउनलोड कर पाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर आप जो है Thane District का सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक का जो ऑनलाइन फॉर्म है आप उसे फिल कर सकते हैं बिना किसी परेशानी और मिस्टेक के। तो इस वीडियो में मैंने सारी जानकारी आपको प्रोवाइड कर दी है कि किस तरह से आपको Thane district central cooperative bank का जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आपको फिल करना है। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको पसंद आया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।